नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपनी YouTube channel simple way study पर स्वागत है। दोस्तों, एक नए वीडियो की शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में हम 1 March 2024 के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs को देखेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, स्वयं प्लस पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो इसको शिक्षा मंत्रालय ने लॉन्च किया है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने 27 फरवरी 2024 को स्वयं प्लस पोर्टल को लॉन्च किया है, जिसका उद्देश्य अपने शिक्षार्थियों को रोजगार और पेशेवर विकास केंद्रित शिक्षा कार्यक्रम प्रदान करना है। यह मौजूदा स्वयं प्लस का विस्तार है, जिसका उद्देश्य ऐसे पाठ्यक्रमों की पहचान करना और उन्हें शामिल करना है जो उद्योग जो उद्योग की ज़रूरतों के अनुरूप हों और शिक्षार्थियों की रोजगार क्षमता को बढ़ाते हों। तो स्वयं पोर्टल क्या था? तो स्वयं पोर्टल की फुल फॉर्म है study webs of active learning for young aspiring minds. केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय का एक ऑनलाइन मंच है जिसके माध्यम से भारत में छात्रों को ऑनलाइन कार्यक्रम या पाठ्यक्रम प्रदान किए जाते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। इसे 9 जुलाई 2017 को लॉन्च किया गया था। तो ये स्वयं पोर्टल जो था, इसमें गवर्नमेंट ने एक पोर्टल या वेबसाइट बनाई जिस पर विभिन्न प्रकार के course free of cost upload कर दिए। छात्र इससे पढ़ करके अलग-अलग प्रकार की स्किल, अलग-अलग प्रकार के कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं, ठीक है। और अब इसका जो है अपग्रेडेड वर्जन स्वयं प्लस आया है। तो इसमें क्या है कि इसमें शिक्षा मंत्रालय ने विभिन्न कंपनियों के साथ समझौता किया है, जिसके तहत कंपनियों में कार्य करने के लिए जो स्किल की ज़रूरत होती है, ठीक है, तो उससे संबंधित विभिन्न प्रकार के कोर्स अब इस पर फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध होंगे और वहाँ से सीख करके छात्र अपनी जॉब सुनिश्चित कर सकते हैं। नवीनतम घरेलू उपभोक्ता व्यय सर्वेक्षण 2022-23 में भारत का गरीबी स्तर कितने प्रतिशत नीचे गिर गया है? तो इसमें 5% से नीचे गिर गया है। नीति आयोग के सीईओ बी आर सुब्रमण्यम ने कहा कि नवीनतम घरेलू उपभोक्ता व्यय सर्वेक्षण यानी latest household consumer expenditure survey से संकेत मिलता है कि 2011-12 के बाद 2022-23 में भारत का गरीबी स्तर 5% से नीचे गिर गया है। तो इसमें और क्या निष्कर्ष देखने को मिले हैं? तो इसमें शहरी परिवारों के भारतीय घरों का औसत मासिक प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय बढ़कर के 3510 रुपये हो गया है, जो 33.5% की वृद्धि है 2011-12 के मुकाबले। जबकि ग्रामीण परिवारों के भारतीय घरों का औसत मासिक प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय 2008 रुपये हो गया है, 40.42% की बढ़ोतरी के साथ 2011-12 के मुकाबले। तो ये जो आंकड़े हैं वो 2011-12 के मुकाबले विदाउट इम्प्यूटेशन है, यानी कि इन्होंने सामाजिक योजनाओं का लाभ नहीं लिया जो सरकार फ्री ऑफ कॉस्ट या फिर मिनिमम प्राइसेस पर चलाती है, ठीक है, तो उनका इन्होंने लाभ नहीं लिया है। तो वो जो खर्च कर रहे हैं वो आंकड़े हैं। तो ये ग्रामीण क्षेत्र में 2008 रुपये प्रतिमाह है और शहरी क्षेत्र में 3510 रुपये प्रतिमाह है। जबकि जो लोग सामाजिक योजनाओं का लाभ ले रहे हैं उनके लिए ये आंकड़े हैं। तो ग्रामीण क्षेत्रों में दो हज़ार चौवन रुपये है, जबकि शहरी क्षेत्रों में पैंतीस सौ चवालीस रुपये है।
और इन आंकड़ों को सरकार ने इसे बढ़ती आमदनी, असमानता कम होने, गरीबी के स्तर में तेज गिरावट के संकेत के रूप में चिन्हित करने की कोशिश की है। शहरी परिवारों के लिए भोजन पर खर्च का अनुपात जो है वो घट करके उनतालीस दशमलव दो प्रतिशत रह गया है, ठीक है, जो 2011 में बयालीस दशमलव छः प्रतिशत था। यानी कि 2011 में कोई परिवार अगर सौ रुपये कमा रहा था तो उसमें से बयालीस दशमलव छः रुपये वो खाने पर खर्च कर रहा था, ठीक है, शहरी परिवार। जबकि ग्रामीण परिवारों के लिए भोजन का खर्च का अनुपात छियालीस दशमलव चार प्रतिशत रह गया है घट करके, ठीक है। ये डाउन जो एरो लगा है इसका मतलब है ये घटा है, और जबकि ऊपर की जो एरो है इसका मतलब है बढ़ा है, ठीक है। तो ये दो हज़ार ग्यारह बारह में बावन दशमलव नौ परसेंट से घट करके अब छियालीस दशमलव चार परसेंट रह गया है। यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में कोई व्यक्ति दो हज़ार ग्यारह बारह में सौ रुपये कमाता था तो वो बावन दशमलव नौ रुपये खर्च करता था खाने पर, और अब अब दो हज़ार बाईस तेईस में वो छियालीस दशमलव चार रुपये खर्च कर रहा है, यानी कि खाने पर खर्च घटा है। जबकि जो अन्य उपभोग की चीज़ें होती हैं जैसे मोबाइल है या और अन्य ज़रूरत चीज़ें हैं, कपड़े हैं, ठीक है, तो उन पर खर्च बढ़ा है। एम पी सी ई द्वारा रैंक किए गए भारत की शहरी आबादी के निचले पाँच प्रतिशत, यानी कि जो सबसे कम कमा रहे हैं, तो जो निचले पाँच प्रतिशत लोग हैं तो उनका जो औसत औसत व्यय है वो दो हज़ार एक रुपये देखने को मिला है शहरी क्षेत्र में, जबकि ये ग्रामीण क्षेत्र में तेरह सौ तिहत्तर रुपये देखने को मिला है। सर्वाधिक एम पी सी ई वाला राज्य कौन सा है? एम पी सी ई का मतलब क्या है यहाँ पर? तो मासिक प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय। तो सर्वाधिक मासिक मासिक प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय वाला राज्य कौन सा है? तो शहरी क्षेत्र में सिक्किम में देखने को मिला है। तो यहाँ पर बारह हज़ार एक सौ पाँच रुपये खर्च करता है प्रति व्यक्ति, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में भी सिक्किम पहले नंबर पर रहा है और यहाँ सतहत्तर सौ तैंतीस रुपये खर्च करता है। और न्यूनतम एम पी सी ई वाला राज्य कौन सा रहा है? तो इसमें भी छत्तीसगढ़ शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र दोनों में ही है। छत्तीसगढ़ का शहरी व्यक्ति चवालीस सौ तिरासी रुपये खर्च करता है, जो सबसे न्यूनतम है, जबकि ग्रामीण व्यक्ति चौबीस सौ छियासठ रुपये खर्च करता है, जो सबसे न्यूनतम है। घरेलू उपभोक्ता व्यय सर्वेक्षण दो हज़ार बाईस तेईस के बारे में जान लेते हैं। तो जो घरेलू उपभोक्ता व्यय सर्वेक्षण होता है उसको राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय यानी एन एस एस ओ द्वारा हर पाँच साल में घरेलू उपभोग में आए परिवर्तनों को देखने के लिए कराया जाता है। सांख्यिकी मंत्रालय ने अगस्त 2022 से जुलाई 2023 के बीच किए गए घरेलू उपभोग व्यय सर्वेक्षण के व्यापक निष्कर्षों को पेश किया है, ठीक है। तो अब जो 2022-23 में जो आंकड़े आए हैं वो अगस्त 2022 से जुलाई 2023 के बीच में ये आंकड़े इकट्ठे किए गए थे। और ये अनुमान लगाने के लिए दो लाख इकसठ हज़ार सात सौ छियालीस घरों, जिसमें शहरी घर हैं एक लाख छः हज़ार सात सौ बत्तीस घर, जबकि ग्रामीण घर हैं एक लाख पचपन हज़ार चौदह घर, तो इतने घरों के आंकड़ों को एकत्रित किया गया था। तो इससे पहले ये दो हज़ार ग्यारह बारह में जारी हुआ था, ठीक है, और अब ये जारी हो रहा है दो हज़ार बाईस तेईस में, ठीक है।
बाईस तेईस में, जबकि बीच में एक और होना चाहिए था, तो दो हज़ार सत्रह अठारह में हुआ भी था, ठीक है। तो ये सर्वेक्षण हुआ था, लेकिन उस समय क्या था, उस समय नोटबंदी हुई थी, साथ ही जीएसटी आया था, तो इसके कारण क्या था कि इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिला था, ठीक है। तो इसके कारण जो जो आंकड़े आए थे तो उसको सरकार ने जारी नहीं किया था और सरकार ने उस उन आंकड़ों को खारिज कर दिया था। सरकार ने कहा था कि ये वास्तविक आंकड़े नहीं हैं, क्योंकि नोटबंदी और जीएसटी के कारण इकोनॉमी प्रभावित हुई है, इसलिए सही आंकड़े नहीं दर्शाते हैं। तो 2011-12 के बाद जारी किया गया पहला ऐसा प्रमुख सर्वेक्षण आधारित डेटा है जो घरेलू स्तर पर जमीनी हकीकत को दर्शाता है, क्योंकि वर्ष 2017-18 में कराए गए पिछले ऐसे उपभोग सर्वेक्षण और इसी किस्म के रोजगार सर्वेक्षण के नतीजों को डेटा में गुणवत्ता संबंधी समस्या का हवाला देते हुए सरकार ने खारिज कर दिया था। एनटीपीसी के निर्देशक कौन बने हैं? तो ये बने हैं रविंद्र कुमार। सार्वजनिक क्षेत्र की बिजली उत्पादन कंपनी एनटीपीसी लिमिटेड ने रविंद्र कुमार को कंपनी के निर्देशक के रूप में नियुक्त किया है। एनटीपीसी की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई थी, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है और रविंद्र कुमार इसके निदेशक बने हैं। भारत की सबसे बड़ी विद्युत कंपनी है और इसकी कुल स्थापित विद्युत क्षमता तिहत्तर गीगावाट से अधिक है। मई 2010 में इसे महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया था। रेलवे स्टेशनों को ईट राइट स्टेशन प्रमाणन किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो ये एफएसएसएआई के द्वारा प्रदान किया जाता है। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी एफएसएसएआई की ईट राइट स्टेशन पहल के तहत अब तक देश भर में कुल डेढ़ सौ रेलवे स्टेशनों को और छह मेट्रो स्टेशनों को ईट राइट स्टेशन का दर्जा दिया गया है। ईट राइट स्टेशन मूवमेंट देश के विशाल रेलवे नेटवर्क से यात्रा करने वाले लाखों यात्रियों के लिए सुरक्षित, स्वच्छ और पौष्टिक भोजन के विकल्प सुनिश्चित करता है। यानी कि ये उनकी गुणवत्ता को जांचता है और अगर गुणवत्ता अच्छी होती है उसको ये ईट राइट स्टेशन का दर्जा देता है। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी एफएसएसएआई की बात करें तो इसकी स्थापना 2008 में हुई थी और नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। एफएसएसएआई खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम 2006 के तहत स्थापित एक स्वतंत्र वैधानिक निकाय है। यह भारत सरकार के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के प्रशासनिक देखरेख में कार्य करता है। एफएसएसएआई में एक अध्यक्ष और 22 सदस्य शामिल होते हैं, जिसमें से एक तिहाई सदस्य महिलाएं होती हैं। केंद्र सरकार अध्यक्ष की नियुक्ति करती है। हाल ही में किसने आरबीआई से भुगतान एग्रीगेटर के रूप में लाइसेंस प्राप्त किया है? तो यह अमेजन इंडिया के अमेजन पे ने प्राप्त किया है। अमेजन इंडिया की फिनटेक शाखा अमेजन पे ने भारतीय रिजर्व बैंक से भुगतान एग्रीगेटर का लाइसेंस प्राप्त किया है। अमेजन पे के अलावा डिसेंट्रो, जूपे, जोहो को भी इस महीने आरबीआई द्वारा पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस को मंजूरी प्रदान की गई। इससे पहले Zomato, Stripe, Tata Pay, Razorpay, cash prepayment और एनकैश को समान लाइसेंस प्राप्त हुए थे, यानी भुगतान एग्रीगेटर के लाइसेंस प्राप्त हुए थे, जो भारत में फिनटेक व्यवसायों के बढ़ते पारिस्थितिकी तंत्र को उजागर करता है। तो ये भुगतान एग्रीगेटर यानी पेमेंट एग्रीगेटर क्या होते हैं? तो भुगतान एग्रीगेटर वे कंपनियां हैं जो ग्राहक और व्यापारी के मध्य मध्यस्थ के रूप में कार्य करके ऑनलाइन भुगतान की सुविधा प्रदान करती हैं। आरबीआई ने मार्च 2020 में पेमेंट एग्रीगेटर या पेमेंट गेटवे के नियमन हेतु दिशा निर्देश जारी किए थे। आरबीआई भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के तहत इन फर्मों को ऑनलाइन भुगतान एग्रीगेटर के रूप में काम करने के लिए सैद्धांतिक मंजूरी प्रदान करता है। एग्रीगेटर प्राधिकरण के लिए आवेदन करने वाली कंपनी के पास आवेदन करने के पहले वर्ष में न्यूनतम नेटवर्थ 15 करोड़ रुपए और दूसरे वर्ष तक कम से कम 25 करोड़ रुपए होनी चाहिए। भुगतान गेटवे क्या होते हैं? तो भुगतान गेटवे एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जो एक ऑनलाइन स्टोर अथवा व्यापारियों को भुगतान प्रोसेस से जोड़ता है, जिससे व्यापारी को ग्राहक से भुगतान स्वीकार करने की अनुमति मिलती है। अब हम अन्य महत्वपूर्ण खबरें देख लेते हैं। तो इसमें पहली खबर है, गोवा के राज्यपाल श्री पी एस श्रीधरन पिल्लई की पुस्तक बेसिक स्ट्रक्चर एंड रिपब्लिक का विमोचन चंगनाचेरी के आर्क बिशप मार्क जोसेफ पेरुमथोट्टम ने किया है। पेरू ने पूरे देश में डेंगू बुखार के बढ़ते मामलों के कारण स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की है। साथ में रोमेन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार से पंकज कुमार चटर्जी को सम्मानित किया गया है। और इन्होंने क्या किया था? तो इन्होंने सोवियत शासक के अंतिम वर्षों के बारे में एक फ्रांसीसी उपन्यास ले दीवान डी स्टालिन का स्टालिन दीनार शीर्षक से बंगाली में अनुवाद किया था और इस अनुवाद के लिए इनको सातवां रोमेन रोलैंड पुस्तक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दक्षिण कोरिया ने दुनिया के सबसे कम प्रजनन दर का नया रिकॉर्ड बनाया है। तो यहाँ पर 2023 में ये शून्य दशमलव सात दो देखी गई है, जबकि जो प्रतिस्थापन दर होती है वो दो दशमलव एक होनी चाहिए। ठीक है, दो दशमलव एक क्यों? क्योंकि एक जोड़े के लिए एक पुरुष और एक महिला यानी दो व्यक्ति होते हैं। ठीक है, तो इनको प्रतिस्थापित करने के लिए भी दो व्यक्ति चाहिए। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, नेचुरल मृत्यु के अलावा और भी मृत्यु होती है, तो इसलिए पॉइंट वन ज़्यादा रखा जाता है। ठीक है, तो दो दशमलव एक प्रतिस्थापन दर होनी चाहिए। तो इस पर ना तो जनसंख्या बढ़ती है और ना घटती है। अगर इससे कम होती है प्रजनन दर तो इसमें जनसंख्या में गिरावट देखने को मिलती है, और अगर इससे ज़्यादा होती है तो जनसंख्या में बढ़ोतरी देखने को मिलती है। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और मॉरिशस के प्रधानमंत्री श्री प्रविंद जुगनौथ ने संयुक्त रूप से मॉरिशस के अगालेगा द्वीप पर छह सामुदायिक विकास परियोजनाओं के साथ साथ एक नई हवाई पट्टी का उद्घाटन किया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और गुजरात के मुख्यमंत्री श्री भूपेंद्र पटेल ने कलोल गांधीनगर गुजरात में श्री स्वामीनारायण विश्व मंगल गुरुकुल में Swaminarayan institute of medical science and research institute नामक मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया है। रिलायंस इंडस्ट्रीज यानी आर आई एल ने बायोकॉम 18 मीडिया और द वॉल्ट डिज्नी कंपनी यानी जो डिज्नी हॉटस्टार है तो स्टार इंडिया में विलय की घोषणा की है। इस जॉइंट वेंचर में रिलायंस और उसकी सहायक कंपनियों की हिस्सेदारी तिरसठ दशमलव एक छः परसेंट होगी, जबकि दूसरी ओर डिज्नी के पास बाकी के शेयर यानी अड़तीस दशमलव आठ चार प्रतिशत की हिस्सेदारी रहेगी। न्यूजीलैंड के क्रिकेटर नील वैगनर, जो न्यूजीलैंड के तेज गेंदबाज थे, इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। तो दोस्तों ये थे हमारे 1 मार्च 2024 के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं अपने दोस्तों तक भी शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।